अब इस गुस्से का भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक है। क्या कैरेक्टरिस्टिक है? जैसे गुस्सा किसके अंदर आएगा? जो लिविंग थिंग्स है, जिसके अंदर सेंसेस हैं, उसी को गुस्सा आएगा, राइट? जो न्यूट्रल है, जिसके लिए सुख दुख बराबर है, उसको गुस्सा आएगा ही नहीं। तो वैसे ही ये चार्ज भी किसी बॉडी पे आएगा तो उस चार्ज का कुछ कैरेक्टरिस्टिक है। क्या कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है उसका चार्ज का? तो चार्ज स्केलर होता है। चार्ज कैसा होता है? स्केलर। वैसे ही गुस्सा भी है, गुस्सा भी कम समय के लिए रहता है किसी के अंदर, पूरा लगातार वो एक महीने तक गुस्सा में नहीं रहेगा कोई पर्सन। तो वैसे ही चार्ज का भी प्रॉपर्टी है। क्या है कि चार्ज स्केलर क्वांटिटी होता है। और क्या प्रॉपर्टी है इसका? ये ट्रांसफरेबल है, एक बॉडी से दूसरे में ट्रांसफर हो सकता है। क्या गुस्सा भी ऐसा ही है? ह्यूमन के अंदर जो प्रॉपर्टी है गुस्सा, इसका भी, ये भी ट्रांसफरेबल है क्या? बिल्कुल है। एक आदमी अगर नाराज है, गुस्से में है, तो दूसरे से झगड़ा करेगा तो दूसरे को भी गुस्सा आ जाएगा, तो वो भी ट्रांसफरेबल है। तो वैसे ही चार्ज भी क्या हो गया? ट्रांसफरेबल। फिर मास के बिना नहीं रहेगा। वैसे ही गुस्सा भी है कि अकेले अकेले गुस्सा नहीं आएगा, गुस्सा करने के लिए दो लोग चाहिए, दो लोग के बीच झगड़ा होना चाहिए, राइट? तो मास के बिना नहीं रह सकता है चार्ज नामक प्रॉपर्टी, वैसे ही गुस्सा नामक।